Welcome to SSC maker. आज 2 फरवरी 2021 और 2 फरवरी से Current Affairs के जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आप लोग को बताऊंगी। तो पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिएगा। लास्ट में मैं क्वेश्चन भी पूछूंगी जिसका आंसर आप लोग को कहाँ पर, जिसका आंसर आप लोग को कमेंट बॉक्स में लिखना है। I hope सभी करेक्ट आंसर लिखेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के वीडियो के साथ। सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ याद दिला दूं कि भाई जैसा कि आप सभी को पता है, हमारी पूरी टीम ने एक स्पेशल E-book को लॉन्च किया है जिसमें 1500 से ज़्यादा क्वेश्चंस का कंपाइलेशन है। ठीक है, अगर हम लोग साइंस की बात करें तो साइंस भी इसमें इंक्लूड है, जनरल अवेयरनेस भी इंक्लूड है, जीएस वन लाइनर के सेट्स भी इसमें दिए हुए हैं, Maths और रीजनिंग भी इसमें इंक्लूड है। Maths और रीजनिंग को बहुत अच्छे तरीके से स्टेप बाय स्टेप सॉल्व किया हुआ है, इसलिए आप लोग को समझने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। और हाँ, इस E-book को बाय करने के लिए आप लोग को क्या करना होगा, इस E-book को बाय करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, वहाँ से जाकर के आप लोग डायरेक्टली बाय कर सकते हैं। ठीक है, ये सभी आपके आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, चाहे आपका ntpc का एग्ज़ाम है जो अभी चल रहा है, चाहे इसके बाद जो Group d का होगा वो एग्ज़ाम है, या फिर आपका सीएचएसएल का जो आने वाला एग्ज़ाम है, सीजीएल, आईबी, कोई भी आपका एग्ज़ाम है, कोई भी वन डे एग्ज़ाम है, सभी एग्ज़ाम्स के लिए ये पीडीएफ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। I hope सब लोग इसको परचेज करेंगे। ठीक है, आज भाई जैसा कि आप सभी को पता है यूनियन बजट आ चुका है। ठीक है, तो आज की वीडियो में हम लोग बजट की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बातें करेंगे। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन बन सकते हैं बजट से रिलेटेड, वो सारे क्वेश्चंस आज के सेशन में हम लोग देखने वाले हैं। तो इस सेशन को बिल्कुल भी मिस मत कीजिए, सभी अपने सभी फ्रेंड्स को शेयर कर दीजिए। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, फर्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, सीनियर सिटीजन के लिए स्पेशल ऐलान में कितने साल से अधिक आयु वाले लोगों को अब आईटीआर नहीं भरना होगा, ऐसा किसमें कहा है? ऐसा अभी हाल फिलहाल में जो कल बजट आया उसमें बात की गई है, तो इसलिए क्वेश्चन बन सकता है। इसका करेक्ट आंसर क्या बन जाता है, इसका करेक्ट आंसर है 75 साल से अधिक आयु वाले लोगों को। ठीक है, आम बजट को लेकर सबसे ज़्यादा उत्सुकता आय करदाताओं के बीच ही रहती है, जैसे कि आप सभी को पता है। हर साल की तरह वे इस साल भी इनकम टैक्स में छूट की मांग कर रहे हैं। इसीलिए भारत का जो केंद्रीय बजट 2021 है उस संसद में पेश करते, उसे संसद में पेश करते समय हमारे वित्त मंत्री किनके द्वारा बजट को पेश किया गया है सबको पता होगा, निर्मला सीतारमन जी के द्वारा, जो कि वित्त मंत्री हैं। ठीक है, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जी ने सीनियर सिटीजन के लिए आय कर रिटर्न के बारे में यह स्पेशल ऐलान किया कि भैया अब 75 साल से अधिक उम्र वाले सीनियर सिटीजन को टैक्स जमा करवाने में इस वर्ष से राहत दी गई है। अब 75 साल से अधिक उम्र वाले लोगों को अपना आईटीआर नहीं भरना पड़ेगा। ठीक है, तो इस साल के बजट में ये अनाउंसमेंट किया गया है। चलिए मूव करते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन की साइड, लेकिन उससे पहले आज के वीडियो के लाइक के टारगेट की अगर हम लोग बात करें तो आज के वीडियो के लाइक का टारगेट क्या है? आज के वीडियो के लाइक का टारगेट है 2000 प्लस लाइक्स। आई होप ये टारगेट सभी ज़्यादा से ज़्यादा अचीव करेंगे। आज का वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, बिल्कुल भी मिस मत कीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, केंद्रीय बजट दो हज़ार बीस इक्कीस बाईस दो हज़ार इक्कीस बाईस में डबल टैक्स सिस्टम से किन लोगों को छूट दी जा रही है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? इसका करेक्ट आंसर है अप्रवासी भारतीय, एनआरआई, ठीक है, नॉन रेजिडेंट्स ऑफ इंडिया, अप्रवासी भारतीय। अगर हम लोग यहाँ पर बात करें भारत सरकार का केंद्रीय बजट 2021-22 संसद के पटल पर रखते हुए वित्त मंत्री कौन? निर्मला सीतारमन जी, इन्होंने ही रिप्रेजेंट किया है इस बार का बजट। तो उन्होंने ये बताया कि भाई अप्रवासी भारतीयों को टैक्स भरने में काफ़ी मुश्किलें होती थी, लेकिन इस बार उन्हें डबल टैक्स सिस्टम से छूट दी जा रही है। दरअसल अप्रवासी भारतीयों को भारत में अर्जित की गई अपनी आय पर भारत में कर चुकाना होता है और इसके साथ ही वे अप्रवासी भारतीय जिस देश में रहते हैं उस देश को भी इन अप्रवासी भारतीयों को अपनी उसी अर्जित आय पर कर चुकाना होता है। अब ये अप्रवासी भारतीय डबल टैक्स अवॉइडेंस एग्रीमेंट के मुताबिक डबल टैक्स चुकाने से बहुत ज़्यादा अच्छे से बच सकते हैं। ठीक है, ऐसा बजट में अनाउंस किया गया है। चलिए देखते हैं आज का अगला क्वेश्चन। बजट सेशन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट सेशन होता है, ठीक है, पॉलिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो इसको बिल्कुल भी मिस मत कीजिए। कोई भी एग्जाम में डेफिनेटली एक या दो क्वेश्चन बनते हैं इससे। ठीक है, थर्ड क्वेश्चन की अगर हम लोग बात करें तो भारत का केंद्रीय बजट 21-22 संसद सत्र किस तारीख तक चलेगा? तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? 8 अप्रैल तक। 8 अप्रैल तक ये चलेगा। ठीक है, अगर यहाँ पर हम लोग बात करें भारत सरकार के केंद्रीय बजट 21-22 के लिए इस साल संसद का जो बजट सत्र है वो कब से स्टार्ट हुआ है? वो स्टार्ट हुआ 29 जनवरी से। 29 जनवरी से शुरू हो चुका और यह सत्र 8 अप्रैल 2021 तक चलेगा। ठीक है, इस बजट सत्र के दो चरण होंगे। केंद्रीय बजट 2021-22 का पहला चरण 29 जनवरी को शुरू हुआ, जो कि 15 फरवरी तक चलेगा, मतलब दो स्लॉट में होगा ये। फर्स्ट जो फर्स्ट फेज हुआ, सॉरी दो फेजेस में होगा। फर्स्ट फेज जो हुआ वो 29 जनवरी से स्टार्ट हो चुका, जो अभी चल रहा है। कब तक चलेगा फर्स्ट फेज? फर्स्ट फेज चलेगा 15 फरवरी तक, 29 जनवरी से लेकर 15 फरवरी तक। और इसका जो दूसरा फेज होगा, सेकेंड फेज होगा, वो स्टार्ट होगा 8 मार्च को, और वो कब तक चलेगा? वो 8 अप्रैल तक चलेगा। ठीक है, वो स्टार्ट होगा 8 मार्च से और ख़त्म होगा वो 8 अप्रैल को। 16 फरवरी से 7 मार्च 2021 तक संसद के बजट सत्र का ब्रेक रहेगा। पिछले साल भी भारत में कोरोना के बढ़ते मामलों के कारण संसद का शीतकालीन सत्र आयोजित नहीं किया जा सका था। ये आपको पता ही है कभी 2020 में क्या-क्या हुआ था।
चलिए देखते हैं फोर्थ क्वेश्चन क्या कहता है, भारत का केंद्रीय बजट 2021-22 पहली बार किस रूप में पेश किया गया? बजट की सॉफ्ट कॉपी। बजट की सॉफ्ट कॉपी। जी हाँ, भारत में कोरोना महामारी के कारण इस बार केंद्रीय बजट मतलब यूनियन बजट 2021-22, ये मतलब हिस्टोरिकल पीरियड, हिस्टोरिकल ईयर बनने वाला है, ठीक है। 2020 तो 2020, 21 और 21-22 भी ऑलमोस्ट बन ही जाएगा। तो ये वाला जो ईयर है इस साल पेपर प्रिंट नहीं किए गए और यह बजट पूरी तरह से पेपरलेस रहा, ठीक है। आज़ादी के बाद ऐसा पहला मौका आया जब आम बजट के पेपर प्रिंट नहीं किए गए। मोदी सरकार की वित्त मंत्री कौन? निर्मला सीतारमन जी। उन्होंने आ, मतलब कल के दिन संसद के समक्ष केंद्रीय बजट 2021-22 को पेश किया था। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जी ने भारत के संसद भवन में सुबह 11 बजे देश का आम बजट पेश किया था। अभी तक मतलब तब तक सांसदों और जो मीडिया थी वो बजट की हार्ड कॉपी छापी जाती थी, मतलब अभी तक जो थी ना, अभी तक जो था वो हार्ड कॉपी बनकर आती थी, लेकिन इस साल कोरोना की वजह से भाई सबके हाथ टच होंगे, वैसे सोशल डिस्टेंसिंग का माहौल है, तो इस वजह से सॉफ्ट कॉपी ही इस बार छपी है। तो इसका करेक्ट आंसर है बजट की सॉफ्ट कॉपी। चलिए मूव करते हैं आज के अगले क्वेश्चन की साइड। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, भारत की वित्त मंत्री ने इस साल के आम बजट के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया? तो इसका करेक्ट आंसर क्या बन जाता है? इसका करेक्ट आंसर बन जाता है आप लोग का केंद्रीय बजट मोबाइल ऐप। केंद्रीय बजट मोबाइल ऐप इसका करेक्ट आंसर बन जाता है। अगर यहाँ पर हम लोग बात करें भारत की वित्त मंत्री को निर्मला सीतारमन जी, निर्मला सीतारमन जी ने सभी हितधारकों को केंद्रीय बजट की जानकारी आसान और त्वरित पहुंच प्रदान करने के लिए केंद्रीय बजट मोबाइल ऐप को लॉन्च किया। ठीक है, इस ऐप पर भारत के सभी संसद सदस्यों और आम जनता को बजट से संबंधित पूरी जानकारी मिल पाएगी और यह ऐप वार्षिक वित्तीय विवरण, अनुदान की मांग, साथ में वित्त विधेयक आदि सहित चौदह केंद्रीय बजट दस्तावेजों को देखने की सुविधा भी प्रदान करता है। ठीक है, भारत सरकार के इस ऐप को आप गूगल पे गूगल ऐप स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं, अगर आप लोग को किसी को डाउनलोड करना है तो। Anyways apart from this next question देखते हैं। सिक्स क्वेश्चन क्या कहता है, केंद्रीय बजट 2020 2021-22 के लिए लॉन्च किए गए ऐप में वित्त विधेयक सहित कुल कितने केंद्रीय बजट दस्तावेजों को शामिल किया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या बन जाता है? इसका करेक्ट आंसर है चौदह केंद्रीय बजट दस्तावेज। जी हाँ, अगर यहाँ पर हम लोग बात करें कितने केंद्रीय बजट दस्तावेजों को इंक्लूड किया गया इस साल, फोर्टीन केंद्रीय बजट दस्तावेजों को इंक्लूड किया गया।
ठीक है, अगर यहाँ पर हम लोग बात करें निर्मला सीतारमन जी ने आम बजट 2021-22 की जानकारी आसानी से और तुरंत प्रदान करने के लिए केंद्रीय बजट मोबाइल ऐप को लॉन्च किया और इस ऐप पर भारत के सभी लोगों को इस साल के बजट से संबंधित पूरी जानकारी बड़ी आसानी से मिल पाएगी। ठीक है, यह ऐप वित्त विधेयक आदि सहित चौदह केंद्रीय बजट दस्तावेजों को देखने की भी सुविधा प्रदान करता है। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर है फोर्टीन केंद्रीय बजट बजट दस्तावेज। चलिए देखते हैं आज का अगला क्वेश्चन। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मतलब इंपॉर्टेंट तो ये पूरा सेशन ही है आज का, एक क्वेश्चन ही इंपॉर्टेंट नहीं है, सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। ठीक है, केंद्रीय बजट 2021-22 में इनमें से कौन कौन सी दो चीज़ें महँगी हुई? तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? इसका करेक्ट आंसर है लोहा और स्टील। लो आ, हाँ जी, नहीं नहीं, इसका करेक्ट आंसर क्या है? रत्न और जूते, मतलब ये दोनों चीज़ें महँगी हो गई। लोहा और स्टील के बारे में आगे पढ़ेंगे, फिलहाल हम रत्न और जूते देखते हैं। केंद्रीय बजट 2021-22 में इस साल को इन सब वस्तुओं में से कौन सी दो चीज़ें महँगी हो गई? तो कौन सी दो चीज़ें महँगी हुई? रत्न और जूते। साथ में विदेशी चमड़ा, सोलर इन्वर्टर, विदेशी मोबाइल और चार्जर, मोबाइल से जुड़ी एसेसरीज की कीमतों में भी इजाफा हुआ। तो भाई नया फ़ोन बिल्कुल मत खरीदना इस साल, जब तक जॉब नहीं लग जाती। Anyways, mobile phones, mobile parts पर छूट कम हुई है, रत्न और जूते भी महँगे हो गए। साथ में इसी तरह इस साल के बजट में आयातित ऑटो पार्ट, विदेशी खाद्य तेल, गाड़ियों के पार्ट्स, इलेक्ट्रॉनिक उपकरण, इम्पोर्टेड कपड़े भी महँगे हो गए। तो भाई बचा क्या है, देखते हैं क्या बचा है। तो ये सारी चीज़ें आप लोग बिल्कुल मत परचेज करना जब तक आप लोग की जॉब नहीं लग जाती। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या कहता है। चलो अगला क्वेश्चन क्या कहता है, केंद्रीय बजट 2021-22 में इनमें से कौन सी दो चीज़ें सस्ती हुई? सस्ता कुछ तो हुआ है टेस्ट, लोहा और स्टील। लोहा और स्टील इसका करेक्ट आंसर है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जी के द्वारा एक फरवरी 2021 को संसद में पेश किए गए बजट में लोगों को राहत देने की थोड़ी सी कोशिश की गई, हालाँकि ज़्यादा तो नहीं की गई, लेकिन हाँ थोड़ी सी कोशिश की गई। एनीवेज, हर साल की तरह इस साल भी भारत के आम बजट में हमारे रोज़मर्रा के जीवन की कुछ चीज़ें महँगी और कुछ चीज़ें सस्ती हुई हैं। ठीक है, आपको बता दें भाई इस साल सस्ता क्या हुआ, महंगे का तो मैंने बता दिया, सस्ते का भी बता देते हैं। इस साल के बजट में सोना और तांबे का जो सामान है वो सस्ता हो गया, साथ में लोहा और स्टील भी थोड़ा बहुत सस्ता हो गया, साथ में चमड़े के उत्पाद, नाइलॉन और पेंट, नाइलॉन के कपड़े, ड्राई क्लीनिंग के साथ पॉलिस्टर के कपड़े भी सस्ते हो गए। तो ये सारी चीज़ें अगर किसी को परचेज करनी है तो थोड़ा बहुत परचेज कर सकता है। चलिए देखते हैं नाइन्थ क्वेश्चन क्या कहता है। वित्त मंत्री ने केंद्रीय बजट 2021-22 में भारत में कहाँ यूनिवर्सिटी बनाने का प्लान किया? तो इसका करेक्ट आंसर बहुत इंपॉर्टेंट है, लेह। लेह इसका करेक्ट आंसर बन जाता है, क्योंकि लेह लद्दाख बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा सुर्खियों में है, इसलिए वहाँ से तो डेफिनेटली क्वेश्चन आएगा ही आएगा। ठीक है, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन, उन्होंने एक तारीख को बजट पेश किया, तो उस बजट में लद्दाख के लेह क्षेत्र में केंद्रीय यूनिवर्सिटी बनाए जाने का ऐलान किया गया, ठीक है। लद्दाख में रहने वाले सभी छात्रों को आसानी से उच्च शिक्षा प्राप्त हो सके, ये बहुत अच्छा डिसीजन है। साथ में इसके लिए भारत सरकार ने ये यूनिवर्सिटी बनाने का निर्णय लिया। इससे पहले लद्दाख क्योंकि भारत के जम्मू कश्मीर का हिस्सा था, इसलिए वहाँ अपनी विशेष यूनिवर्सिटी नहीं थी। तो अब आपको आने वाले दो तीन चार साल में जब भी मिल जाएगी वहाँ यूनिवर्सिटी देखने को। चलिए देखते हैं आज का अंतिम प्रश्न क्या कहता है। अंतिम प्रश्न कहता है कि वित्त मंत्री ने केंद्रीय बजट 21-22 में आत्मनिर्भर स्वस्थ भारत योजना के लिए कितनी धनराशि प्राप्त करी? तो इसका करेक्ट आंसर क्या बन जाता है? इसका करेक्ट आंसर है चौंसठ हजार एक सौ अस्सी करोड़ रुपए। जी हाँ, चौंसठ हजार एक सौ अस्सी करोड़ रुपए इसके लिए दिए गए। साथ में अगर हम लोग बात करें स्वास्थ्य के बजट को भी बढ़ाया गया। आपको, आप लोग को पता है क्यों, ये बताने की जरूरत है ही नहीं, ठीक है। वित्त मंत्री ने आम बजट 2021-22 पेश करते हुए यह भी बताया कि भैया पूर्ण लॉकडाउन के दौरान प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना शुरू की गई, जिससे 80 करोड़ गरीबों को फायदा मिला, ठीक है। उन्होंने ये भी बताया कि भैया मोदी सरकार की ओर से आत्मनिर्भर भारत पैकेज के तहत कई नई योजनाओं को कोरोना काल में देश में सामने लाया गया ताकि अर्थव्यवस्था की रफ्तार को आगे बढ़ाया जा सके और देश के सभी नागरिकों को बेहतरीन स्वास्थ्य सुविधा उपलब्ध कराई जा सके। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? ए। चलिए देखते हैं नेक्स्ट स्लाइड क्या कहती है। नेक्स्ट स्लाइड में हम लोग देखेंगे क्विक रिवीजन। हाँ भाई, कल हमने क्विक रिवीजन नहीं करी थी, एक बच्चा कमेंट बॉक्स में कह रहा था सॉरी भाई कल के लिए। आज की क्विक रिवीजन आप लोग देख लीजिए। एक फरवरी की एक निर्भय मन धारणा का संबंध रविंद्रनाथ टैगोर जी से है। पीएलआई योजना प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव योजना है, ठीक है। आर्थिक समीक्षा के अनुसार 2021 में करंट अकाउंट सरप्लस जीडीपी का कुल दो फीसद रहेगा। साथ में आर्थिक समीक्षा 2020-21 में वित्तीय वर्ष 21-22 के लिए वास्तविक जीडीपी दर ग्यारह दशमलव अनुमानित की गई, है ना, ग्यारह परसेंट सॉरी ग्यारह परसेंट अनुमानित की गई। फोर पिलर स्ट्रैटेजी में इनोवेशन पिलर इंक्लूड नहीं है। तो कौन कौन से चार हैं मैंने कल बहुत अच्छी तरीके से आप लोग को बताए थे, तो आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, ठीक है। आर्थिक समीक्षा के मुताबिक कोरोना काल में भारतीय अर्थव्यवस्था वी आकार रिकवरी का अनुमान भी लगाया गया। साथ में आर्थिक सर्वेक्षण जो इकोनॉमिक सर्वे है उसको किसको समर्पित किया गया? उसको समर्पित किया गया कोरोना वॉरियर्स को। तो ये हमने देखा क्विक रिवीजन एक फरवरी का। आई होप सब लोग को अच्छे से वन लाइनर के फॉर्म में याद हो गया हो। चलिए देखते हैं कल का क्वेश्चन क्या कहता है। किस देश ने साल 2021 में संयुक्त राष्ट्र को शांति मिशन के लिए डेढ़ लाख डॉलर की मदद करने की घोषणा करी। तो हाँ भाई, हमारा आपका सबका प्यारा भारत, भारत इसका करेक्ट आंसर है। चलिए देखते हैं आज का क्वेश्चन क्या कहता है। आज के क्वेश्चन की अगर हम लोग बात करें तो मिस्र के लिए भारत का अगला राजदूत निम्न में से किसे नियुक्त किया गया? ये चार ऑप्शन है, इनमें से एक ऑप्शन करेक्ट है। आई होप आप सभी करेक्ट आंसर लिखेंगे। और हाँ, वीडियो के लाइक का टारगेट बिल्कुल भी मत भूलिएगा। वीडियो के लाइक का टारगेट क्या है? वीडियो के लाइक का टारगेट है 2000 प्लस लाइक्स। आई होप ये टारगेट सभी ज़्यादा से ज़्यादा अचीव कर लेंगे। और आज का वीडियो सच्ची मुच्ची में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसीलिए आप लोग अपने सभी दोस्तों को ज़रूर से ज़रूर शेयर करें, ठीक है, जिससे सभी बच्चे वीडियो का लाभ उठा पाएँ। और अगर आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर दीजिए, उसके बगल में बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दीजिए, जिससे सारे notification time to time to time पर आप लोग को मिलते जाएँ। आज के लिए इतना ही। Thanks for watching this video. Have a good day, bye bye, take care.